दिया हुआ है यूपी की कुल ग्रामीड जनसंक्या कितनी है तो देखिए ऑफ्सम ए पंद्रा करोड़ त्रेपन लाग सत्रा हजार दोसो अटतर बी चार करोड़ चार करोड़ चाबालिस लाग पच्छिस जार त्रेश सी उननीस करोड़ पंचानमी लाग एक कैसी जार चार स दोसक्ण पंद्रा वोके फर rolls यूपी की क्ल्ण ग्रामीड जनसंक्या पंदा करोड़ त्रेपं लाग सत्रा हजार दोसो आठतर है तो और आ। एह हमारे सर्दी है harman iso पुरस जनसंग्या उप्टी बिल्कुल राइट हुगा चलते हैं देखते हम लोग नेक्स कुश्ण के दिया हुआ यूपी में सारवाधिक जनसंग्या किस दर्म की है देखे फ्रफ़न में ऑफ़न भाधि जैन सी एसाई डी सिक अब फैक्ट जानते हैं देखिए जो हमारा य युपी है इसमें सब ज्यादे हिंदू निवास करते हैं कौनसे हिंदू निवास करते हैं तो इनकी जनशन्संग क्या है 0.13% कौन से हिशाई 0.13 और इसके बाद में जेन 0.12% ओके फरेंट तो देखिए हिंदू-मुस्लिम दिया नहीं है हिंदू-मुस्लिम दिया नहीं है तो हिंदू-मुस्लिम के बाद हमारा आता है सिक और सिक की जनसे के जिरू-पॉंट एक तालयस परसें परसेंट ओक्राइब अब हमें नेस्ट कछीन के ओए चलते हैं देखते हैं, परसनंबर स्टम्र 13. तो हमारा जिला किसे राज़स्तान से कभी सीमा नहीं मनाता है। तो हमारा उप्सरी fridge बिल्कूर लॉकु राइट हो जाएगा। अब हम नेक्स कुशन के और चलते हैं देखते हैं क्वेशन क्या है यूप के पस्टी में कौन सा राज नहीं है तो देखिए यूप के बना हर्याना दिल्ली और राजिस्तान नहीं गुद्धे तो हमारा ओफ्शन सी बिल्कु राइट हो जाएगा ऑफ्शन के ओर यूपी का कौन सा जिला सरवाधिक राज्यों की सीमा इसपर्स करता है तो मैंने आपको बताया यूपी की आफ़सन ये सहारनपूर, B, सोनबद, C, महावबा, D, हमीरपूर तो देखें जो ये सहारनपूर दिया हुआ है, आफ़सन की तुरूज ये सहारनपूर दे रखा है ये हमारा सहारनपूर और सहारनपूर तीन राज्यों की सीमा इसपर्स करता है कौन सा? उत्राखंड, उत्राखंड के बाद में हिमाचल प्रदेश और हर्याना तीन राज्यों की सीमा इसपर्स करता है सहारनपूर और हमारा जो सोनबद रह ये चार राज्यों की सीमा इसपर्स करता है बिहार ओके बिहार के बाद में जहारखंड जहारखंड के बाद में जहारखंड के बाद में चाथीज कर और MP चार राजियों की सेमाद तो हमारा इसके अग्सकी पिर इसकी ws insp. का खार ४ सूनवद बिल्कुल राइट हो जाएगा इसमें दिया है UP में कुल कितने मंडल दिये हुए हैं मंडल दिये हैं options A, A, B, 75, C, 18, D, 13 तो देखिए जो 80 दिया हुआ है यह हमारा लोग साबास दशा है UP में कितने 80 क्या लोग साबास होते हैं लोग साबा सीटे कितनी हैं? 80 है और देख्ए 31 यह राजसवह सीड़ें यह क्या है राजसवस अजत सीया से 31 चुने जाते हैं okay friend और 18 क्या है यह मंदल है और 75 क्या है यह क्या है जिला हमारे यूपी में 75 है तो मंदल हमारे कितने 18 है तो मंदल देखिये कोन कोन से है देखिए मंडल अठारा अलहाबाद फैजाबाद जो अब आयोदेव की नाम से जाना जाता है इसके बाद गोरकपूर गोरकपूर जहांसी लखनव मेरट वारांसी कानपूर मिरजापूर बस्ती चित्रकूट देवी पार्टन मुरादाबाद बरेली आजमगर आगरा और अल 50 City गहां संत्य तो देखिए में जो 50 skin की यह क्या पत रारी बात यह क्या और 50-100 diya हुआ है यह अ क्या दिया हुआ है निमन में नगदी फसल नहीं है और नगदी फसल नहीं है क्या होती है देखिए नगदी फसल कपास अलसी मुंगपली चाय गन्ना तिल सरसुन वा तमाकू है क्या नहीं क्या आया हमारा मक्का नहीं आया तो आफ संदी बिलकुर राइट होगा और मक्का हमारा क्या क्या वा में देखें नगदी कुस्टन नमा क्या दिया हुआ है तो देखिए कोईला का उत्पादन सरवादिक कहां पर होता है और देवरिया दिया हुआ है तो देवरिया में परसन का जो उत्पादन है सरवादिक होता है बटसन और बांदा है जो हमारा तो बांदा में आपको मालू मुझे ये बॉक्साइट बॉक्साइट पाए जाता है बॉक्साइट पाए जाता है तो हमारे प्रसन के अनुसार और अंसर क्या होगा प्रसन का मिर्जापूर अंसर होगा क्योंकि मिर्जापू सर्मंग मनमर पाया जाता है मिर्जापूर में तो हमारा option भी बिल्कुल right होगा मिर्जापूर, अब हम लोग सोन भद्र को भी देख लेते हैं, क्योंकि सोन भद्र दिया है, तो सोन भद्र में क्या, डोलो माइट सोन भद्र में, डोलो माइट और इलहाबाद, इलहाबाद में सिल्का बालू, जो एक प्रकार की सिल्का बालू होती है, वो इलहाबाद में, और हमारा बांदा आया तो बांदा में भी हम लोग डोलो माइट कौन सा, डोलो माइट सोन भद्र में डोलो माइट, और बांदा तो पत्री हमारा जल्बिद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् बार्दु अगंज पनकी युकानपूर का है ओबरा पारिच्छा अनपरा टंडा उंच्छार ओके परमाण उर्जा किन तो आपको मालू है जैसे कि नरोरा है हमारी उपी में परमाण उर्जा कि नरोरा ओके फ्रेंट यह बुलंद सहर में तो पत्री के आए यह रोग नहीं य लेकिन कानपूर में सीमेंट का निर्माण नहीं होता बही या कानपूर में लैदर चमडा उद्दोग और और बनस्पती घी उद्दोग यहाँ पर तो कानपूर हमारा होगा आंसर राइट क्योंकि कानपूर में सीमेंट उद्दोग नहीं है यहाँ पर चमला उद्दोग और बनस्पती घी डालडा का निर्माण होता है अब लगों निर्स कुस्टिन को चलते हैं निमन में बनस्पती घी उद्दोग नहीं है इसके बाद कानपूर के बाद चलते हैं मोदी नगर गाजियाबाद भी बनस्पती उद्दोग में आता है अब हम लोगों अलिगर को देखते हैं तो अलिगर में बनस्पती घी डालडा बनता है लेकिन सहारनपूर में खाले ही कागज उद्दोग है सारनपूर में क्या कागज उद्दोग होगा यहां पर क्या कागज का निर्मार होता है तो option D बिल्कु डाइट होगा अब हम नेर्स कुस्टें के और चलते हैं देखते हैं प्रस नमर 14 निमन में उनिवर्स उद्दोग नहीं है जो उनिवर्स नोगे वो कों सा नहीं है वारानर्सी में यह भी उनिवर्स के लिए फेमस है और जो हमारे खमरिया दिया हुआ है खमरिया भी यह उनिवर्स के लिए फेमस है लेकिन सह जनवा है यह हमारा क्या है यह उनिवस्ट उद्दोग नहीं है तो हमारा option D बिल्कुल right हो जाएगा क्योंकि सह जनवा क्या है जूट उद्दोग है यहाँ पर क्या है जूट उद्दोग है अब हम नेस्ट question के बर चलते हैं देखते हैं क्श्चन क्या है कि कुरूचेन फंद्रोन कि निम्न मैं г दी दोग नहीं है देखिए ऍहसाथ ब इतावा से में मौधी नगर अठेब हैं तो देखिए हम में नगर में भी यह तो आपको मालूम होना चाहिए कागज उद्दोग सहारनपूर में है कागज उद्दोग सहारनपूर वा लखनव वा लखनव दो में लखनव और सहारनपूर में कागज उद्दोग है चुर्क डल्ला और कजराट में तीनों में क्या है अभी मैंने आपको बताया था इन तीनों में हमारा सीमेंट उद्दोग है सीमेंट उद्दोग मिर्जापुर में पढ़ता है यहां पर हमारा बरेली इलहाबाद लखनौ यहां पर तीनों में एक चीज पाया जाती है क्या दिया सलाही उद्दोग जो माचस बनती है इन तीनों में लेकर रेंड कूट में एलूमन उद्दोग निम्न में इंजीनिरिंग उद्दोग नहीं है और लखनौ अब हम लोग देखते हैं इंजीनिरिंग उद्दोग में है अगरा में है लेकर हमारा लखनौ में नहीं है लखनौ मैंने भी आपको बताया था कि दिया सलाही उद्दोग है लखनौ में क्या माचस का उद्दोग है तो कहां पर लखनौ में नहीं है अब इसमें दिया हुआ है निम्न में दिया सलाही उद्दोग नहीं है अब ये बताना है निम्न में दीयसलाय उद्धोग नहीं option A, B, B, अलवा, C, लखनो, D, हे रन गाऊ'm ोक है प्रेंट तो देखिए दीयसलाय उद्धोग बरेली में है इलावाद में है लखनों में है लेकिन हमारा जो ये दिया हुआ है प्रेंच गाऊ'mें दिल्ली का औपलई नंगर किसे कहते हैं तो देखिए मेरेट- सुन जान पूत्व लवा तो देखिए दिल्ली का और गाजिया बाद को बना जाता है इसको छोटी दिल्ली भी बोलते है क्योंकि यह ईसका अपगरें नंगर यहां पे ज्यादातर वो होता है ना इंड्रिस्टिल एरिया है ज्यादातर गाजी अबाद में तो इसको हम लोग倌Ooh बोलते है दिल इसको हाँ मैंने गाजी अबाद मेरट को केची नंगर बोलते हैं मेरट को हम नोग जानपुर को सिराज-े-हिंद बोलते हैं और फिरोज को सुहाग नगरी बोलते हैं फिरोज dullkt को जानते हैं कि सुहाग नगरी बोلते हैं तो option नफासत का सहर किसे कहते हैं आफ़सन ए मतुरा आफ़सन बी मलिहाबाद आफ़सन सी गोरक पुर आफ़सन डी लखनव ठीक है प्रण तो नजाकत और नफासत का सहर लखनव को बोलते हैं लखनव को नवाबों का सहर बागों का सहर नजाकत नफासत का सहर लखनव को बोलते ह और हम लोग गोरकपुर को गोरकदाम नाथ नगर गीता प्रिस्ट नगर बोलते हैं और मलिहाबाद को मलिहाबाद आमों का नगर की नाव से जानते किसके आमों का नगर बोलते हैं और मत्रों को हम लोग क्रशन की नगरी पेड़ा नगरी पंडो की नगरी क्रशन नगरी बोल option c illegal option d वारान सी दिया हुआ है इसमें okay friend option d वारान सी तो देखिए मुक्ति नगर हम लोग वारान सी को बोलते हैं बिसुनात नगरी मुक्ति नगर और घाटों का नगर देखिए एक चीज सपस्ट कर लेना घाटों का नगर मैंने भी बताया था और घाटों का वो भी बोला था भी मैंने इसको बोला था जो मत्रा था ना मत्रा को बोला था पंडों की नगरी पंडों की नगर घाटों की नगर में अंतर यह याद रखना और देखिए मुक्ति नगर वारान सी को बोलते हैं अप हम लोग आयोध्य को क्या बोलते हैं आयोध्य को तीर्थ नगर बोलते है राम नंगर भी बोलते हैं और राम जन भूमी भी है उक्ग प्रां आगरा को ताज नगरी पेठा नंगरी अलीगड को ताला नंगरी सबपोई जानता है उक्ग प्रां तो आफ्षन डी बिलकुर डाइट होगा अब हम लोगो नेक्स कोशन के वर चलते हैं देखते हैं नेक्स कोशन क्या है निम्न में बिस्तराम घाट कहां पर है ऑफ्षन इमत्रा ऑफ्षन भी आगरा ऑफ्षन सी फटेपुर सीकरी ऑफ्षन डी सिकंद्रा तो हम लोगो यह देखन जी का निवासस्तान है चार हजार मंद्रों हजार मंद्रों घाटों सरूरों का वतनगर भी है और हम लोग आगरा में देखते हैं तो आगरा में क्या क्या है आगरा में आगरा में अकबर की समाधी है अकबर की समाधी आगरा के कहां पर यह सिकंद्रा में अकबर की समाधी ह है लेकिन आगरमित ताजमहल है आगरमिंख ली आह झाखरमें ताजमहल और सिकंद्रा आगरमेंए weather की वह समा लिए पतिपॉर सीकर दिया हुआ है न यहां पिर दर्वाजा सलीमilt की दरगाए यहां पर बुल्णद धर्वाजा है तो हमारा मत्रा में बिस्षामगाड रोहेलास नमंद स्थ नम्रें दिवहेलासूर मंदर के बुछ हैं थम है जालते हैं इसमें दिया हुए निम्न में इट निर्मित गुप्त कालीन मंदिर कहां पर है इट निर्मित गुप्त कालीन मंदिर है देखिए ओफसने भितर गाउं भी भिठूर सी चित्रकूर डी मतुरा तो हम लोग भीतर गाउं को देखते हैं तो भीतर गाव यह हमारा कहां कानपूर में हैं और यहीं पर इट निर्मित गुप्त कालीन मंदिर है अभी भी कानपूर में तो आफसाने बिल्कुल राइट हुआ अब हम लोग बिठूर कानपूर को देखते हैं यहाँ पर इस गंगा तर्पल महर्ज बालमी कास्ट्रम यहीं पर भी भी भीतूर में हैं और चित्रकूर देखते हैं तो चित्रकूर हमारा आप जानती हैं चित्रकूट को आप गए होंगे ते बहुत तो फिक ढटार को तो झाल को झाल में हुआ यह हैं और और मत्रा तो सब कोई जानता है तो मत्रा में बिश्राम घार और रोहिल्या सूर मंदर मत्रा में तो ऑफ्षन है बिल्कुल राइट होगा ओक्वे फ्रेंट अब नेक्स कुश्चन के ओर चलते हैं ये कुश्चन बहुत अच्छा है इसमें दिया प्रस नमबर 25 है भरत हरी का म मंदर यहां के हरी होगा भरत हरी का मंदर में यहां पे क्या होगा अबसन भी ऐयोद्या ओफिंसे बहराईत ऑफिंसिंति सीतापुर ऊकर प्रेंट तो देखें चुनार मिरजापूर है चुनार मिर्जापुर में है और देखे आयोद्या फैजाबाद भगवार रामचंजी की नगरी में आही चुकी हम लोग तो आप लोग जानते हैं कि कनक भवन है यहाँ पर कनक भवन सोने का भवन जिसको बोलने कनक भवन सोना उद्धा है कनक भवन युद्धा में और बहराइच में सालार मसूद गाजी की दरगा है सालार मसूद गाजी की दरगा है बहराइच में है सालार मसूद गाजी की यहाँ पर क्या दरगा है ओके फ्रेंट और सीतापुर में आगे हम लोग सीतापुर को आप लोग जानते हैं महार्स दधिस जी ने यहाँ पर तब किया था उनकी तपोस्तली है ललता देवी का मंदर यहीं पर है और ब्यास जी की गद्धी भी है वहीं पर हनुमान गड़ी, पंचांड़ो और नेम सारन वन बहुत अच्छा ही है हमारा सीतापुर में है तो हमारा भरतरी जी का मंदर चुनाओर मिर्जापुर में ओके फ्रैंड, थैंक्स फूर वाचिंग आप हमारे वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा वाच कीजिए